ग्रेट रूल ऑफ success ये है कि थिंक ऑन पेपर। जो गोल और जो मकसद को लिखा ना गया हो वो एक ख्वाब, तमन्ना और ख्वाहिश तो हो सकती है, लेकिन वो गोल नहीं हो सकता है। जिस ख्वाब को लिख लिया गया हो और उसके लिए एक deadline तय कर दी गई हो तो वो ख्वाब अब गोल बन जाता है। गोल जब रिटन फॉर्म में होता है तो वो हमारे अंदर एक एनर्जी और एक्साइटमेंट पैदा करता है। हमको motivation मिलता है कि हम अपने गोल को हासिल करें। कि अगर हम अपने गोल को और अपने टारगेट को अगर नहीं लिखते हैं तो हम मिसडायरेक्शन का और कन्फ्यूज़न का शिकार हो सकते हैं। दुनिया के अंदर सिर्फ तीन परसेंट लोग ऐसे हैं जो अपने गोल को लिख लेते हैं। हालांकि उनका एजुकेशन, उनका टैलेंट और उनकी सलाहियतें इतनी ज़्यादा नहीं होती है, लेकिन इसके बावजूद भी कि उन्होंने अपने गोल को लिख लिया है, उनकी प्रोडक्टिविटी में और उनकी एफिशिएंसी में पाँच से दस गुना जो है इजाफा हो जाता है।